हेलो माई डियर बच्चों कैसे हैं आप उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे से होंगे और घल पर सुदक्षित होंगे आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे पढ़ेंगे हम लोग चेट इंचे वाली राइन लेकिन उससे पहले एक में शॉर्ट स्टोरी आपको सुनाओंगी और वो इस्टोरी बहुत ही अच्छी है मुझे अम्मीद है आपको पसंद लाएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी स्टोरी उपते हैं एक दिन क्या हुआ एक था बॉय जैक येस बॉय बॉय मीज लड़का उसका नाम क्या था जैक और एक थी गर्ड उसका नाम था जिल येस गर्ड कर्ल मीज लड़की तो उसका नाम था जिल जैक एट जिल ये दोनों क्या थे ये दोनों आपस में थे ब्रदर एंड सिस्टर brother sister मतलब भाई बहन जैसे आपके छोटे भाई बहन होंगे ना या बड़े बहन होंगे तो उसी तरह ये लोग भी थे brother and sister भाई और बहन तो ये दोनों जो jack और jill थे बहुत ही naughty थे वो अपती मम्मा की बाद पिल्कुल नहीं सुनते थे जब उनकी मम्मा उनसे बोलती थी कि आपको ये काम नहीं करना है इससे आपको नुक्सान पहुचेगा हाँ पहुचेगा चोट लग जाएगी लेकिन ये jack औंजिन जो क्या करते थे और वो जो थे अपनी मम्मा की बाद बेल्कुल नहीं सुनते थे एगर बैगो कम आपको ये चम fps है है इती ज में अपने ब्रेदल्स idea किया वहां म में हमिजे पानी ने ज़ाना है मुझे उस पहारी पर पानी बढ़ने जल लेकिन उनकी मम्मा ने उनसे बोला कि आप लोग तो बहुत अभी स्मॉल हो, बहुत छोटे से हो, आप लोग बकेट को कैसे उठा पाओगे और आप लोग ग्यूट जाओगे, लेकिन जैग जो था, उसने का नहीं नहीं, वो जिद करने लगा, जेल भी जिद करने लगी, काते कि नए nai nai nai, मैं जाओगे, मैं जाओगे, मैं भी जाओगा, मैं पानी भरने जाओगा, तो फिर्ल की ममा ने कहा जाओ लेकिन सोच लो ममा की बात नहीं मान रहे हो तो ऐसा नहों कि तुम लोगों को कुछ चोट लग जाए तो लेकिन जैक जो था उसने का खीक है मैं जाता हूँ मैं भरूँगा पानी तो जिल भी उसके साथ साथ हो ली तो चलिए आगे अब देखते हैं एक पोयाम के थुग कि क्या हुआ फिर भोल जब जो लोग पानी भरने गए ठीक है तो चलिए स्टार करते हैं लोग पोया जैट एंड जिल वेंट अप दा हिल तो फिच अपेल ओफ वाटर जैट फेल डाउन एंड प्रोखेस क्राउन एंड जिल के टमलें आप्टर देखा आप लोग उने कि जो जैट था जैट कैसे बकेट कर लेकर के गिरा और जिल भी धाम से गिरी और दोनों के सर पे चोटाई तो देखा आप लोगों ने कि अगर हम अपने बड़ों की बात नहीं मानते हैं तो हमें क्या हो सकता है कभी कभी हमें हाम भी हो सकते हैं अपने बड़ों की बात जरूर से माननी चाहिए तो चलिए आए एक बाल हम लोग इस पोयम को फिर से रिवाइस करते हैं तो थीना ये बहुत अच्छे सी लाइम तो आपको भी घर पे ये लाइम एक्शन के साथ लन करना है और हाँ रिमेंबर रहें आपको अपने ममा की या अपने से बड़ों की बात को जरूर से मानना है ओके टेक कियर और बाई बाई